आप सभी के हिर्दे में विराचमान परमात्मा को मेरी राम राम देवराज इंद्र भगवान राम की स्तुति कर रहे हैं और उनसे क्या मांगा उन्होंने कि हे प्रभु मुझे आप अपने चरण कमलों की भक्ति दीजिए उसी क्रम में देवराज इंद्र आगे कह रहे हैं दे भक्ति रमा निवास त्रास खरन सरन सुख दायकम त्रास खरन सभी प्रकार के भयों से मुक्त करने वाले हे राम जी हे रमा पति हे रमा निवास मुझे आप अपनी भक्ति दीजिए त्रास खरन क्यों कह रहे हैं क्योंकि रावन के त्रास से देवराज इंद्र इतने द्रस्त थे कि कापा करते थे अब रावन का वद करके राम ने उन्हें त्रास मुक्त किया तो कह रहे हैं वे त्रास खरन सरन सुख दायकम और जो आपकी शरण में आ गया हे सुख दायकम सुख देने वाले आपने उसे त्रिप्त किया है सुख धाम राम नमामी हे सुखों के धाम हे राम मैं आपको नमस्कार करता हूँ काम अनेक छभी रगुनायकम हे रगुनायक आपका जो सौंदर्य है आपकी जो चभी है करोडों काम दिवों की चभी भी उसके आगे फीकी है आपका सौंदर्य इतना अपूर्व है सुर्वरिंद रंजन देवताओं के समूहों को आनंद देने वाले दूंद भंजन दूंद क्या है दूंद भंजन है दूंदों को तोडने वाले सुक, दुख, लाब, हाने, यश, अपयश, जन्म, मृत्यो ये सब दूंदों है इन्ही दूंदों के अंदर जीवात्मा शरीर धारन करके फंसी रहते है उन सब दूंदों का भंजन करने वाले रामजी आप ही है मनुष्य का शरीर लेकर आये हैं आप लेकिन फिर भी अतुलित बल है आपके पास ब्रह्मा दिसंकर सेव्यम राम नमामि करुना कोमलं हे राम ब्रह्मा देव भगवान शंकर इत्यादी जितनी भी देवता हैं वे सभी आपका पुजन करते हैं और आप कैसे हैं करुना कोमलं करुना के वशिभूत होकर कोमल हुए हैं आप करुना कोमलं बाकी देव दया कोमलम है वे दया करते हैं जीवों पर लेकिन करुणा नहीं करते हैं करुणा तो बड़ा उच्छ भाव है बहुत उच्छ भाव करुणा में क्या होता है कि दीन दुखी का कष्ट देखकर उसके दुखों को दूर करने वाला भी विगलित हो जाता है उसका हिर्दे भी पहने लगता है दया करने वाले की अंदर अहंकार पैदा होता है कि किसी गरीब किसाहिता की तो उसे अहंकार आता है कि देखो मैंने कितना लोग कल्यान का कर्रे किया देखो मैंने मंदिर में पंखा लगवा दिया मैंने मंदिर में पाइदान बिछवा दिये कालीन बिछवा दिये अहंकार आता है कण मातर भी किसी के लिए कुछ करने पर जो अहंकार का भाव आता है उसमें दया का पक्ष दिखाई देता है कि दूसरों को बेचारा माना और दया के किन्तो करुणा में करुणा में ऐसा नहीं होता करुणा में तो दुखी के दुख के साथ ही व्यक्ति दुखी हो जाता है जैसे भगवान कृष्ण ने सुदामा पर करुणा की सुदामा के दुख से स्वयम भी दुखी हुए सुदामा की दीन दशा देख कर वे करुणा निधान भी अश्रू वहाने लगे दया में ऐसा नहीं होता करुणा से कोमल हुए राम जी आपको मैं नमस्कार करता हूँ अब कर क्रपा बिलोक मुहि आयूस देव क्रपाल हे देव अब आप क्रपा करें मुझके अब क्रपा कर बिलोक मुहे मेरी तरफ भी अब आप देख लीजिए क्रपा करें तुलसिदास जी भी विन्हे पत्रिका में यही कह रहे है कि राम जी बस एक बार मेरी तरफ देख लीजिए और देवराज इंद्र भी अब यही कह रहे है कि हे राम जी बस एक बार आप कृपा करके मेरी तरफ देख लीजिए और मेरे योग्य जो भी आग्या हो आपके मैं आपके सिवा को प्रस्तुत हूँ आप बताईए मैं क्या करो कहा करो क्या करो मैं आप मुझे बताईए आपके लिए सुन प्रिय बचन बोले दीन दयाल इंद्र के ऐसे प्रिय बचन सुनकर दीन दयाल प्रभु श्री राम उससे कहते हैं सुन सुर्पति देवताओं की राजा इंद्र सुनो कपी भालू हमारे ये जो बंदर है और ये भालू है न ये हमारे है अपना कहा राम जी ने उनको कि मेरे आदमी है यह और आप सुन ही रहे होंगे विन्य पत्री का उसमें तुलसिदास जी एक ही हट एक ही रट लगाए हुए है कि राम जी हमें आप से कुछ नहीं चाहिए कुछ भी नहीं बस एक बार कह दीजिए कि तुलसिदास मेरा है एक बार कह दीजिए और यहाँ प्रभुशिरी राम ने देवराज इंदर से क्या कहा कि सुनो इंदर यह भालू और यह बंदर यह हमारे आदमी है मेरे अपने हैं यह परे भूमी निसिचरहीजे मारे तुम देख रहे हो भूमी पर कितने मरे हुए वानर और भालू पड़े हुए और इनको राक्षसों ने मारा है तो अब तुम क्या करो ममहित लागी तजे इह प्राना इन सभी ने मेरा कारे सिद्ध करने के लिए मेरे हित के लिए मेरे भले के लिए अपने प्रान क्या गए है यह अपनी किश्किंधा नगरी को छोड़ कर यहां दूर दक्षन सागर तट तक मारे मारे मेरे साथ आए बिना किसी लोग के बिना किसी लालच के बिना किसी आकांग्शा के अपने प्राणों को इन्होंने त्याग दिया सिर्फ मेरा हिद करने के लिए राम काज करिबय को आतुर राम का काम हमें करना ये भावना इनके भीतर थी और ये चले आए मारे गए अपने प्राण इन्होंने ने उच्छावर कर दी मेरे, मेरे काम के लिए ये मेरे आत्मी है सकल जियाओ हूं सुरे से सुजाओ हे देवराज इंद्र इन सब को तुम जीवित कर दो अब देवराज इंद्र को क्यों कहा क्योंकि इंद्र के पास स्वर्ग में अमरित का लश है अमरित अर्थात मरे हुए को जो जीवित करते जिला दे अम्रित एक ऐसा रसायन है मरा हुआ जी उठता है अम्रित की खोज कब से जारी है अभी तक तो विज्ञान खोज नहीं पाया क्योंकि अम्रित है अवश्य अन्य था उसका वर्णन इतनी प्रबलता के साथ कभी न किया जाता अंतर इतना ही कि हम ही नहीं खोज पाया अभी तक है तो सही अब देवराज इंद्र से कहा प्रभू ने कि जाओ अम्रित लेकर आओ और इन सब को जीवित कर दो सुन खगेश प्रभू के यह बाने काक भुशंडी जी अब गरुन को कहते हैं कि सुनो खगेश गरुन जी महराज यह जो प्रभू की वानी है जो अभी इनों ने कही है कि बंदरो और भानों को जीवित कर दो अति अगाद जानही मुन जाने यह बड़ी गूड है रहस्यात्मक है और इसे बहुत सिद्ध और ज्यानिजन ही जान सकते हैं मर्मग्य जो हैं वेही प्रभू की इस वानी का मर्म जान सकते हैं अन्य दूसरा नहीं कि ऐसा प्रभू ने क्यों कहा प्रभू सक्त रुभून मारी जी आई केवल सक्रही दीन ही बढ़ाई क्या राम जी जीवित नहीं कर सकते इन मरे हुओं को काग भुशन दी जी गरुन से कह रहे हैं कि वे चाहें तो तीनों लोकों को मार कर भस्म करके फिर पुने जीवित कर दें इतनी शक्ति है राम जी के पास लेकिन फिर भी देवराज इंदर से क्यों कहा क्योंकि उसने सेवा मागी कि प्रभु कुछ सेवा मेरे लिए भी बता देजी मैं भी कुछ आपके काम आसा तो देवराज इंदर को बड़ाई देने के लिए प्रशंसा देने के लिए यश्ट देने के लिए कि संसार कहेगा कि भई देखो देवराज इंद्र ने भी बड़ी साहिता की प्रभू की जो वानर और भालू मारे गए थे न स्वर्ग का अमरित लाकर उन पर बरसा है और उनने जीवित कर दिया कौन देता है अमरित लाकर लेकिन देवराज इंद्र ने सेवा की भई तो इंद्र को बढ़ाई देने के लिए प्रभू ने ऐसा किया सुधा बर्ष कपु भालू जी आए हर्च उठे सब प्रभू पही आए अमरित की वर्षा के इंद्र ने वर्षा होई अमरित की तो बंदर और भालू जीवित हो गए जीवित होकर बड़े हर्षित हुए और प्रभू के पास आगए अब जब वर्षा की तो भाहाँ पर युद्ध भूमी है सभी मरे पड़े हैं राक्षस भी मरे हुए हैं तो अब प्रशन है जब अमरित की वर्षा होई तो अमरित तो राक्षसों पर भी गिरा पर वे जीवित नहीं हुए सुधा वरिष्टि भय दो दल उपर वे जो अमरित की वर्षा थी वो दोनों दलों के उपर समान रूप से हुई जिये भालू कपी नहीं नज़नी चर केवल भालू और कपी ही जिये नहीं रजनी चर राक्षस जीवित नहीं हुए दो ही जीवित हुए कुछ सोच रहे होंगे कि प्रभू तो समदर्शी है सब को समांद्रिष्टी से देखते हैं तो ये क्या किया प्रपु ने पिकेवल भालूं को और बंदरों को ही जीवित कर दिया राक्षस को भी तो जीवित करना चाहिए था हैं जब समांद्रिष्टी है तो तो तर्क करने वाले ऐसी बात कहीं और उपर कहीं दिया है काग भुशंडी जीने गरुण जी को जीने कथा सुना रहे हैं कि ये बात बड़ी गूड है रहस्यात्मक है सभी लोग नहीं जान सकते केवल सिद्ध जन ही जान सकते हैं मुनी ज्यानी जुहें वही इसकी बात का मर्म समझ सकते हैं कि ऐसा क्यों कहा रामा कार भई तिनके मन मुक्त भई छूटे बव बंदन राक्षसों को क्यों नहीं जीवित किया उसका उत्तर यहां दे रहे कि मर्ते समय राक्षसों के मन में सिर्फ राम ही थे राम का ही नाम ले रहे थे वो युद्ध करते समय चाहे कह रहे थे मारो राम को पकड़ो जाने न पाए घेर लो राम को बस राम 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 यही पुकार रहे थे और कुछ नहीं पुका लए और जब मारे गई मरते समय भी राम का नाम बोला तो क्या हुआ रामाकार भय राम के आकार में वे एक हो गए राम में ही समा गए तिनके मन उन राक्षसों के जो मन थे वे राम के साथ एकाकार हो गए उन्हें तो मोक्ष प्राप्त हो गया मुक्ती प्राप्त हो गई तो जब मुक्ती प्राप्त हो गई तो फिर जीवित होने का तो कोई प्रशन ही नहीं उठता जीवित हो ही नहीं सकते जो उस खेल से ही भार हो गया जन्म मरण के तो फिर जन्म कैसे हो सकता है वे तो उस नियमावली के अंतरगत आते ही नहीं अम्रित का उन पर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ेगा क्योंकि प्रभाव तो उस पर हो जो मर्यूई वस्तु है जो मुक्त है जो छूट गई उस पर कैसे प्रभाव होगा सुर अंसिक सब कपी अरूरीचा जीये सकल रगुपत्ती की ईचा ये जो बंदर और भालू थे क्यों जीवित हो गए क्योंकि ये अंश थे जो देवताओं के प्रभू की साहिता करने के लिए आये थे और अभी इनकी लीला बाकी है इनको साथ होना है इसलिए प्रभू की इच्छा थी की अभी मेरे साथ ही रहें इसलिए इनको जीवित कर दिया इनको अपने लीला का उस हिस्से में भी बनाई रखना था राम सरिस को दीन हितकारी कीने मुकुत निसाचर जारे राम के समान भला हितकारी कौन हो सकता है दीनों का हितकारी राक्षस बेचारे कितने दीन थे पापों में ऐसे लिप्त थे कि अनंत जन्मों तक भी मुक्ती नहीं मिल सकते थे किन्तु कीने मुकुत निसाचर जारे इन निसाचरों को इन राक्षसों को राम जी ने मुक्त कर दिया खल मल धाम कामरत रावन और जो रावन था वो कैसा था खल, दुष्ट, मल धाम कीचड का घर था मल का गंदगी का धेर था काम वासना में ही रत रहता था लीन रहता था गति पाई जो मुनिबर पावना और कैसी गति दी प्रभूने उसको जो मुनियों को भी प्राप्त नहीं होती है अनन्त अनन्त जन्मों तक मुनि साधना करते हैं कि उस परम गति को प्राप्त कर लिए जो राम के धाम में जाती है किन्तु उनको भी नहीं मिलती और रावन जैसे मल के धेर को काम वासना में जो लिप्त रहता था दुष्ट था उसको प्रभु ने ऐसी गती दे दी इनके समान दीनों पर हित करने वाला भला कौन है और राम की मौज राम की लीला इसी लिए पहले ही काक भुशंडी जी ने गरुण को कह दिया है कि गरुण महराज जरत संभल कर सुनना कहीं संदेह ना आ जाए कि राम जी ये क्या कर रहे हैं क्योंकि राम की लीला राम ही जाने या फिर जो गूड ग्यानी जन है वे ही जान सकते हैं कि ऐसा क्यों किया सुमन बर्ष सब सुर चले चड़ड़ी रुचर विमान अब अनंद देवता आये हुए थे ये सारा दृष्य देखने सभी ने पुष्प वर्षा की और सभी इस दृष्य का अनंद लेते हुए अपने अपने विमानों पर चड़कर अपने अपने लोग को वापस चले गए सब चले गया ब्रह्मा जी भी चले गए देवराज इंदर भी चले गए अब रहे गए हैं राम जी, सीता जी, लक्ष्मन और बाकी हनुमाईन जी, सुग्रीव मुख्य मुख्य लोग यही रहे गए तो अब कोन आएगा देख सुवसर प्रभु पही आये हुँ संभु सुजान भोले बाबा आये हैं अब ओम नमस्षिवाए, शंकर भगवान इस सुवसर को देख कर कि अच्छा है सब लोग जा चुके, सब निबट गए सब ने अपने अपने मन की राम जी को कह ली इस सुवसर को देखने के बाद वे जो सुजान हैं, वे जो परम सयाने हैं वे सुजान, वे शंकर भगवान, वे भोले बाबा अब राम जी से मिलने आये हैं सब के जाने के बाद सभी के जाने के बाद अब सोचिए कि आप कौन सा प्रसंग सुन रहे हैं सोचने को कह रहा हूँ, सोचने की भात नहीं है लेकिन बुद्धी की अतिरिक्ष कुछ है भी तो नहीं वही तो सुचवाएगी या फिर हरदय है तो दोनों को ही लगा कर सोचिए कि कैसा प्रसंग आपने सुना है ब्रह्मा जी आ रहे हैं, भगवान के स्तुति कर रहे हैं फिर देवराज इंद्र आए, उन्होंने प्रभुश्री राम के स्तुति की और दोनों ने स्तुति करते समय जो बाते बताई ना वे साधारण नहीं है राम जी के विशय में कौन कह रहा है कोई साधारण वेक्ति नहीं कह रहा कहने वाले ब्रह्मा जी हैं देवराज इंद्र हैं तो इन दोनों ने जो भी बाते बताई उनको बारंबार शरवन कर रहा है बारंबार क्योंकि तभी बात बनेगी कुछ किसने कहा ये बहुत महतपूर्ण होता है क्या कह ये महतपूर्ण इतना नहीं है किसने कहा एक बात ब्रह्मा जी कह रहे हैं देवराज इंद्र कह रहे हैं प्रभु शरी राम के संबंद में तो निश्चित रूप से वह बहुत गूर बात होगी ये गहरी बात होगी टॉप सीक्रेट होगा और वो हमारे सब के सामने कही जा रही है और इसलिए उस बात को पी लेना, उस बात को जी लेना समझ लीजिए कि बात बनने की बात है फिर और अब तो भगवान शंकर भी आ गए वे क्या कहेंगे? वे जो कहेंगे वे तो सबसे न्यारख होगा ही होगा क्योंकि भगवान शिव के आराध्य प्रभुशरी राम है अपने आराध्य के पास भगवान शंकर आये हैं और उनका जो कहना होगा ना बस पूरी तरह से डूब कर लीन होकर उसे सुनना है अपने रक्त का अपनी श्वास का हिस्सा बना लेना है ये टेकनीक है ये विधी है जो मैं बता रहा हूँ सुनने की यूही मत सुन लीजिये का कानों से सारी इंद्रियों को, हृदय को, मन को, आत्मा को, सब को इखटा कर लेना है एक केंद्र बिंदू पर ले आना है कि सब एक बिंदू पर आकर सुनो भगवान शंकर अब कुछ कहने वाले हैं तो सभी लग जाए अपनी समस्त इंद्रियों को इखटा करने में कल तक वे सब इखटा हो ही जाएंगी क्योंकि भागेंगी इखटा तो होंगी ने पकड़ पकड़ कर लाना पड़ेगा तो जो सोभागेशाली हैं भी पकड़ कर ले आएंगे और बांद कर बिठा देंगे तब तब कहा जाएगा कि भगवान शंकर ने क्या कहा राम राम जै जै कपिनायक निज सुख दायक शंकर स्वायम अनूपा जै भगति विकासक दुरगुन नाशक सचिदानंद सरूपा जै पवन कुमारा बारम उदारा केसरि कुमर सुरूपा जै अंजनि नंदन सुर्मु निरंजन दुख बंजन सुख रूपा जै जै अविनाशी सब गुनराशी धाम अखंडा नंदा केवल प्रभुमाना परम अमाना अदवुत चरित मुकुन्दा अत एव चराचर सकल सुरासुर गण से सब मुनि व्रिंदा तजी योग मिरागा से अनुरागा गावत शुब गुन व्रिंदा गावत शुब गुनि व्रिंदा झाल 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 झाल